हेलो गाइस, आज हम लोग देखेंगे प्रगामी तरंग सिद्धांत, Progressive Wave Theory. देखिए, हमने पहले न्यूटन का देख देख लिया था, है ना। इसके बाद हमारा जो दूसरा सिद्धांत था वो लाप्लास का था। लाप्लास ने न्यूटन के ही सिद्धांत पर संशोधित किया था। ये पूछा गया है आपसे, क्वेश्चन पूछा गया है कि लाप्लास ने किसके नियम पर संशोधन किया था, तो न्यूटन के नियम पर ही संशोधन किया था। इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे प्रगामी तरंग सिद्धांत। ये सभी सिद्धांत ज्वार भाटा की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांत हैं और उनकी ही चर्चा हम कर रहे हैं। देखिए, ज्वार भाटा की उत्पत्ति से संबंध में विलियम हेवेल, ये किसने सिद्धांत दिया था? विलियम हेवेल ने दिया था। ये मैच कराने को दिया गया है कि प्रगामी तरंग सिद्धांत किसने दिया था? विलियम हेवेल ने दिया था और ये 1833 के आसपास दिया गया था। ठीक है, 1833 में प्रगामी तरंग सिद्धांत का इन्होंने प्रतिपादन किया था। इस सिद्धांत के अनुसार क्या होता है, देशांतर के चंद्रमा के सामने होने पर उस देशांतर पर स्थित सभी स्थानों पर ज्वार का समय एक व समान होना चाहिए। किसके सिद्धांत के अनुसार? इस सिद्धांत के अनुसार। मतलब जैसे मान लीजिए, अगर मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी है, है ना, अब पृथ्वी के सामने वाला जो देशांतर है, ये देशांतर है मान लीजिए, और चंद्रमा जैसे जैसे इसके सामने है, है ना, तो यहाँ पर जहाँ पर भी ज्वार उठेंगे उसका जो टाइम है वो समान होना चाहिए इस सिद्धांत के अनुसार। परंतु यहाँ परंतु होगा, परंतु वास्तव रूप से ऐसा नहीं होता है। इन्होंने कहा परंतु वास्तव रूप से ऐसा नहीं होता है क्योंकि पृथ्वी पर सभी जगह पर जल नहीं पाया जाता है। इसका मतलब इन्होंने कहा कि यहाँ पर जल है, यहाँ पर जल है, लेकिन यहाँ पर मान लीजिए स्थलखंड है तो फिर कैसे हो जाएगा, है ना। इनका कहने का मतलब ये था। इसके बाद कहते हैं बीच बीच में स्थलखंड पाए जाते हैं। यदि सभी जगह पर जल होता तो चंद्रमा द्वारा उत्पन्न की गई ज्वार तरंग ठीक चंद्रमा की गति के अनुरूप पूर्व से पश्चिम दिशा में निरंतर चला करती रहती है ना। अगर मान लीजिए चंद्र पृथ्वी पर कोई भी स्थलखंड नहीं होता तो कह रहे थे कि ये पूर्व से पश्चिम की तरफ जो लहरें हैं वो उठती ही रहती है ना, और इन तरंगों को स्थलखंडों का सामना करना पड़ता है, यानी ये अवरोध के रूप में बन जाते हैं, इस कारण ये तरंगें रुक जाती हैं। दक्षिणी ध्रुव महासागर व अटलांटिक में स्थल की कहीं रुकावटें नहीं हैं। आप देखेंगे मैप में तो जो दक्षिणी ध्रुव है, यानी पृथ्वी का जो पृथ्वी का जो ये वाला पोर्शन है दक्षिणी ध्रुव वाला, है ना, यहाँ पर कोई भी ज़्यादातर स्थलखंड नहीं है। अतः यहाँ चंद्रमा का आकर्षण सर्वाधिक बना रहता है। यहाँ ज्वारीय तरंग प्रगति चंद्रमा के साथ पूर्व से पश्चिम की ओर होती है। देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया है कि जो यहाँ पर तरंगें उत्पन्न होती हैं उनकी जो गति होती है या प्रगति होती है या दिशा होती है वो किस तरफ होती है, तो पूर्व से पश्चिम की तरफ होती है। ये याद रखिएगा, पूर्व से पश्चिम की तरफ होती है। ठीक है, लहरें ऐसे ऐसे उठ के जाती हैं पश्चिम की तरफ। ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है।
इसके बाद इन्हें प्राथमिक ज्वार तरंगें भी कहते हैं, यानी प्राथमिक लहरें भी कहते हैं, प्राइमरी वेव्स भी बोलते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि जो विलियम हेवेल का सिद्धांत है उसमें प्राथमिक ज्वार तरंग कौन सी है, प्राथमिक ज्वार तरंग कहाँ उत्पन्न होती है, इसकी दिशा क्या होती है, मतलब एक क्वेश्चन कई टाइप से पूछा गया है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। यह लहर अन्य तरंगों को जन्म देती है। अब यही लहर जो होती है, जो यहाँ पर उत्पन्न होगी तरंग, ठीक है, तो ये तरंग अन्य लहरों को उत्पन्न करेगी, ठीक है, जो उत्तर में अटलांटिक, प्रशांत व हिंद महासागर में प्रवेश कर जाती हैं। अब आपने देखा होगा मैप में कि जो पृथ्वी का दक्षिणतम, मतलब दक्षिणतम भाग है वहाँ पर या स्थलखंड कम है, है ना, स्थलखंड कम है, यहाँ पर स्थलखंड कम। अब यहाँ पर जो लहरें उठती हैं ये अटलांटिक महासागर में, हिंद महासागर में, प्रशांत महासागर में प्रवेश करती हैं, फिर वहाँ पर ज्वर की तरंग के रूप में उठती हैं। ये कहा था विलियम हेवेल ने। अब देखिए इसके बाद इन द्वितीय तरंगों का वेग चंद्रमा की अवधि पर निर्भर नहीं करता है। इन्होंने कहा ये जो द्वितीय तरंगें हमारी उत्पन्न होती हैं ये हमारी सेकेंडरी वेव है, ठीक है, मतलब द्वितीय तरंगें हैं ये, और जो प्राथमिक तरंगें थी हमारी यहाँ उत्पन्न हो रही थी, ठीक है। अभी कहते हैं ये इनका जो तरंग तरंगें हैं इनका, इनका जो वेग है चंद्रमा की अवधि पर निर्भर नहीं करता। क्यों? क्योंकि ये प्राइमरी वेव से जन्म, प्राइमरी वेव से इनका उत्पन्न हुई है ना, इसलिए ये चंद्रमा के अवधि पर डिपेंड नहीं करती हैं, बल्कि जल की गहराई पर डिपेंड करती हैं। जितनी जल की गहराई होगी उतनी इनकी वेव होगी, है ना। इन द्वितीय तरंगों का तरंगों तरंगों का उठाव ज्वार तथा गिराव भाटा कहलाता है, ठीक है। ये कहा गया जो द्वितीय तरंगें होती हैं उनसे आपका ज्वार भाटा का उत्पन्न होता है और प्राथमिक तरंगों से आपका ज्वार होता है बड़े बड़े, ठीक है। ये ज्वार देशांतर के अनुरूप उत्तर की ओर बढ़ती जाती हैं, मार्ग में बाधा आने पर इनकी प्रगति रुक जाती है, इसलिए लहरों के समय तथा उनकी ऊंचाइयों में अंतर विकसित हो जाता है। ये कहा था इन्होंने, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा आपको, बिल्कुल सिंपल सा था। इन्होंने इनका जो सिद्धांत है काफ़ी सिंपल है, इन्होंने काफ़ी सिंपली रूप से दिखाने का कोशिश की थी। इसके बाद हम देखते हैं इनकी आलोचना पर, क्रिटिसिज्म पर क्या क्या इन्होंने कहा गया। देखिए यद्यपि प्रगामी तरंग जो था सरल व बोधगम्य है, हाँ सही बात है, सिंपल है, आपको बिल्कुल सिंपल वे में समझ में आ गया आपको, परंतु फिर भी इसकी कुछ आपत्तियाँ, देखिए हर सिद्धांत की कुछ ना कुछ आपत्तियाँ होती हैं। अगर आप कहेंगे सिक्का अच्छा है तो उस पर भी लोग आपत्ति करेंगे, सिक्का काला है, सिक्का मोटा है, सिक्का पतला बहुत है, जो भी आपत्तियाँ जिस प्रकार की उनको दिखेंगी वो आपत्तियाँ जरूर करते हैं। देखिए प्रगामी तरंग सिद्धांत के अनुसार ज्वारीय तरंगें दक्षिण महासागर में उत्पन्न होती हैं, वहाँ से गौण तरंगें यानी सेकेंडरी वेव उत्तरी महासागर की तरफ पहुँचती हैं। हाँ सही बात थी। अतः ज्वर की आयु उत्तरी महासागर में कम होनी चाहिए। वास्तविकता यह है कि ज्वर की आयु दक्षिणी सागरों से उत्तरी सागर की ओर बढ़ती जाती है। देखिए पहले ये कहा गया कि जो उत्तरी सागर है उसकी तरफ जो सेकेंडरी वेव हमारी जाती हैं उनकी आयु कम होनी चाहिए। मतलब जो पृथ्वी है, पृथ्वी पर तरंग यहाँ पर उत्पन्न हुई है, यहाँ पर तरंग पहुँचते पहुँचते उनकी आयु कम होनी चाहिए ना, जबकि क्या है दी जाती है, तो ये कैसे हो सकता है।
इसके बाद कहते हैं बृहद ज्वर का समय हॉर्न हॉर्न आंतरिक द्वीप से ग्रीनलैंड तक एक ही है, जो सिद्धांत के विपरीत है। ज्वर आने का समय दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ना चाहिए। अब देखिए, अब जब पृथ्वी के साउथ में जब ज्वर आता है तो यहाँ पर लेट आना चाहिए, टाइम अधिक होना चाहिए, लेकिन क्या है ये बिल्कुल सेम है, ये कैसे हो सकता है, है ना, ये कैसे हो सकता है? अगर इनके अकॉर्डिंग, इनके सिद्धांत के अकॉर्डिंग अगर हम चलें तो ये कैसे हो सकता है, ठीक है, ये बात इन्होंने कही। इसके बाद तीसरे पे आते हैं, उत्तरी अटलांटिक व उत्तरी प्रशांत महासागर में एक ही अक्षांश पर दैनिक, अर्धदैनिक ज्वरीय तरंगें उत्पन्न हो जाती हैं तथा एक ही समय पर दो स्थानों पर बृहद ज्वर भी उठते हुए पाया गया है। इन समस्याओं का समाधान प्रगामी सिद्धांत नहीं कर पाता है, ठीक है। इसके बाद ज्वर एक स्थानीय तथा प्रादेशिक घटना है, इसकी उत्पत्ति दक्षिण महासागर में सीमित नहीं हो सकती, ठीक है। इसकी उत्पत्ति क्या है, ये बात इनकी बिल्कुल सही है कि ज्वर एक स्थानीय घटना है, मतलब हर जगह ज्वर आता रहता है ना। अब ये कहते हैं कि सिर्फ दक्षिण महासागर में उत्पन्न होता है, तो ये नहीं हो सकता है ना, क्योंकि सब उसका प्रभाव क्या होता है, हर जगह बना रहता है। ये तो एक कॉमन सेंस वाला कोई व्यक्ति बता देगा, अगर मान लीजिए पढ़ रखा है उसने Geography तो वो खुद बता देगा। इस सिद्धांत में महासागरीय तली की रचना तथा किनारे उत्पन्न बाधाओं को ज्वरीय तरंगों की प्रगति में भली भांति से संबद्ध नहीं किया सकता। इन्होंने कहा कि जो महासागरीय तली है उसके अकॉर्डिंग ही जो ज्वर उत्पन्न होता है, भाटा उत्पन्न होता है, उसी के अकॉर्डिंग होता है, जबकि ऐसा नहीं है, हर चीज़ें इफेक्ट करती हैं इस पर, ठीक है। इसके बाद 1812 में एयरी महोदय ने, ठीक है, एयरी महोदय ने इसी पर संकल्पना दी थी जिसे नहर सिद्धांत दिया गया था। ये भी सिद्धांत थोड़ा इनका इंपॉर्टेंट है, ये मैच कराने के लिए पूछा गया है आपसे एग्जाम पे कि नहर सिद्धांत किससे संबंधित है, ज्वार भाटा संबंधित है, किसने दिया था, एयरी महोदय ने दिया था। तो यहाँ पर जो आपको सिद्धांत बताया गया है आज, ये आपको आशा करते हैं तो समझ में आ गया होगा आपको। प्रगामी तरंग सिद्धांत ये इंपॉर्टेंट है आपका एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, विलियम हेवेल का ये सिद्धांत है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा आपका स्थायी तरंग सिद्धांत, ठीक है। स्थायी तरंग सिद्धांत इंपॉर्टेंट है आपका, तो इससे हम अगली video में देखेंगे, ठीक है। स्थायी तरंग सिद्धांत जिसे अमेरिकी विद्वान हैरिस ने दिया था। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, tata bye bye, thank you.